आए अब देखें जो इसकी वर्किंग है तो कैसे वहाँ पर फिगरें आ रही हैं, एक एक करके देखते हैं। इनकम टैक्स पेड कैसे निकाला देखें। आपके पास पिछले साल जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस था वन सिक्स फाइव एट, इस साल जो आपने प्रोवाइड किया टोटल आपका पेएबल इतना बनता था। अभी आपने जो देना बाकी है वो तो बैलेंस आपने पे कर दिया। तो सिंपल है, देखें opening plus provided in the income statement और माइनस कर दें जो आपने अभी पे नहीं किया तो रेस्ट इज़ पेड। दो में देखें loss on sale of fixed assets, cost of equipment sold eighty five, उसके अगेंस्ट जो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है सिक्सटी वन, सो उसकी बुक वैल्यू या कैरिंग वैल्यू जो है वो ट्वेंटी फोर, बेचा आपने उसको अट्ठारह में तो आपको लॉस हो गया। ये लॉस आपने प्रॉफिट में एडजस्ट किया और अट्ठारह जो है आपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इनफ्लो में दिखाया। नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट का ओपनिंग बैलेंस और जो प्रॉफिट आपने इनकम स्टेटमेंट से उसमें शिफ्ट किया वो, और जो बैलेंस बच गया है, और सॉरी जो डिविडेंड पे कर दिया है वो आपने उधर दिखा दिया है कैश फ्लो स्टेटमेंट में, बैलेंस आपका टू ज़ीरो वन रह जाता है। इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएटेड कंपनी, इसको भी ज़रा देखें कि ओपनिंग बैलेंस था टू नाइन्टी टू और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नाइन्टी सिक्स, तो टोटल बनता है ये थ्री एटी एट। आपके पास जो क्लोजिंग में बैलेंस बचा हुआ है वो है थ्री फोर्टी सिक्स। तो इसका मतलब ये है कि जो डिफरेंस है फोर्टी टू का वो आपने एसोसिएटेड कंपनी आपको डिविडेंड की शक्ल में पे किया है। तो जो डिविडेंड आपका आ गया है एसोसिएट से वो भी आपका इनफ्लो बनेगा और ये भी आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का हिस्सा ही होना चाहिए। लेकिन अगर आप इसको ऊपर भी ले जाएंगे तो एक्सेप्टेबल है, यानी ऑपरेटिंग में भी दिखा देंगे तो एक्सेप्टेबल है। प्रपोज डिविडेंड्स के बारे में देखिए, प्रेफरेंस का ओपनिंग, ऑर्डिनरी का ओपनिंग और जो डिक्लेयर किया है आपने इस साल जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से है, प्रेफरेंस का भी ऑर्डिनरी का भी, इन सब को ऐड कर लें तो फोर ज़ीरो टू है। अब जो नहीं पे हुआ वो बैलेंस शीट में नज़र आ रहा है, ट्वेंटी वन प्रेफरेंस का और वन एटी कैश फ्लो ऑर्डिनरी का। इसमें एक सिंपल सी बात है, देखें ये लॉ की रिक्वायरमेंट है कि अगर आपने डिविडेंड डिक्लेयर करके अप्रूव करवा दिया है तो आपको विद इन फोर्टी फाइव डेज़ पे करना होता है। तो आप देखें नॉर्मली हुआ क्या है कि जो पिछले सालों का था यानी नाइनटीन का जो था ट्वेंटी वन और वन एटी वो पे हो गया। You got the point. जो तो पे तो मिला कर देखें तो अब ट्वेंटी वन और वन ज़ीरो एट बन जाता है आपका टू टू ज़ीरो वन, तो ये वो पे हो गया। जो इस पर इस पीरियड का है वो अभी पे नहीं हुआ है, इसलिए वो बैलेंस शीट में नज़र आ रहा है। तो ये वर्किंग सिंपल है कि opening plus addition minus closing rest is paid, लेकिन मेक श्योर कि इतना सिंपल नहीं है, थोड़ा सा है जिसको देखना पड़ेगा आपको। Thank you very much.